UTTAR PRADESH के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ 25 मार्च को सबसे ज्यादा पद पर बने रहने का खिताब अपने नाम हासिल करने जा रहे हैं, यानी 6 वर्ष और उसी के साथ साथ 6 दिन का। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं UTTAR PRADESH सरकार में मंत्री हैं Mayankeshwar Sharan Singh. एक बड़ी उपलब्धि नाम करी है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने, क्या कहना है इस पर?
देखिए, निश्चित तौर पे चाहे प्रदेश की जनता है और पूरे देश में भी आदरणीय मुख्यमंत्री जी की जो उपलब्धि और जो उनकी लोकप्रियता बढ़ी है, और अभी तो बहुत सारे रिकॉर्ड इस तरह से टूटेंगे।
अच्छा, ये बताइए, 2017 के बाद जैसा कि आप लोग भी खुले मंचों से कहते हैं कि बीमारू राज्य था UTTAR PRADESH, तो लगता है कि कानून व्यवस्था में एक भारी परिवर्तन आया है, चाहे अपराधियों को लेकर हो या फिर महिलाओं के ऊपर जो अत्याचार होते थे?
निश्चित तौर पे कानून व्यवस्था में तो एकदम अमूलचूल परिवर्तन हो गया है और जिस प्रकार से गुंडे बदमाश माफिया UTTAR PRADESH से पलायन कर रहे हैं और जो थोड़े बहुत बचे हैं उनको भी सरकार पूरी तरीके से कड़ाई से उनसे निपटने की तैयारी भी कर रही है। और जो माहौल बदला है, इन्वेस्टर समिट से भी जो लग रहा है इतना इन्वेस्टमेंट आ रहा है, वो इसीलिए आ रहा है कि UTTAR PRADESH एक बीमारू राज्य से आज राष्ट्र का, भारत का एक अग्रणी प्रदेश बनता, बनता हुआ दिखाई पड़ रहा है।
अच्छा, ये बताइए सर कि सरकार ने नवरात्र में दुर्गा सप्तशती की बात करी, अखंड रामायण पाठ की बात करी, इसको लेकर विपक्षी खेमों में खलबली क्यों मच गई है, जबकि इस फैसले का सम्मान करना चाहिए?
देखिए, हमारी जो पुरातत्व संस्कृति है उसको हम सब लोग को बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए और भगवान राम पूरे देश के लिए एक आदर्श हैं और अगर रामायण का पाठ हो रहा है या हनुमान चालीसा का पाठ हो रहा है तो इसमें किसी प्रकार की आपत्ति का मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
अच्छा सर, इन्फ्लुएंजा के लक्षण जो है लगातार बढ़ रहे हैं, मामले भी मिल रहे हैं, इसको लेकर कुछ निर्देश जारी किए हैं केंद्र सरकार ने भी, शायद कोई एडवाइजरी जारी करी गई है?
देखिए, एक तो इसमें हम लोग टेस्टिंग पे सबसे ज़्यादा जोर दे रहे हैं, अधिक से अधिक टेस्टिंग हो, और लेकिन निश्चित तौर पे ये एक सामान्य इन्फ्लुएंजा है, खांसी और बुखार रहता है, खांसी जो है इसमें ज़्यादा देर तक रहती है और कभी-कभी हफ्ते से दस दिन तक रह जा रही है, तो बहुत ज़्यादा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है और एक बहुत ही सामान्य टाइप का ये वायरस है, इसमें किसी भी प्रकार का कोई अभी तक पूरे देश में मात्र दो ही कैजुअल्टी रिकॉर्ड हुई है और वो भी उनको कई दूसरी तरह के भी उनके साथ प्रॉब्लम्स थी जिसकी वजह से कैजुअल्टी हुई है। ये कहना कि एच थ्री एन टू की वजह से वो कैजुअल्टी हुई है, ये उचित नहीं होगा और इसमें किसी भी, मेरा आपके चैनल के माध्यम से सभी प्रदेशवासियों से, देशवासियों से भी ये अपील है कि इसमें किसी तरह के घबराने की ज़रूरत नहीं है, सामान्य इन्फ्लुएंजा है, हम अपने जो हमारे परमानेंट डॉक्टर है उसको दिखा के हम लोग इसका ट्रीटमेंट ले सकते हैं।
अच्छा, लू प्रकोप को लेकर सर एक अलर्ट जारी किया गया है, राज्य सरकार ने इसको राज्य जो स्तरीय कह सकते हैं कि आपदा घोषित किया। बताया जा रहा है मई में जो है वो 40 डिग्री तक तापमान जो है वो रहेगा, इसको लेकर भी कुछ सर निर्देश जारी किए जाएंगे?
नहीं, ये, ये अभी अनुमान है और अनुमान में हम लोग पूरी तरीके से तैयार रहेंगे, देखा जाएगा जैसा जिस तरीके से स्थिति बनेगी उस तरह से कार्य किया जाएगा।
बहुत शुक्रिया सर। UTTAR PRADEsh सरकार में मंत्री Mayankeshwar Sharan Singh हमारे साथ मौजूद थे और साफ तौर पर उनका कहना यह है कि इन्फ्लुएंजा से बचने की जरूरत है, सावधानी रखने की जरूरत है, घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट अरविंद के साथ संदीप खेर, BHARat SAMACHar.